हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक बहुती बढ़िया सा आइडिया लेके आए हूँ तो जो भी हमारे पास पुराने कपड़े होते हैं उनका हम यूज करके अपने पूरे घर को ओर्गनाइजर कर सकते हैं तो यहां देखिए मैंने लिया है एक पुराना शेट और एक फिर आप बेरशीट होती है कुछ भी आप इसकी जगह पे ले सकते हो तो दिखिए करना क्या है कि मैंने इस तरह से इसको सेट कर लिया है और अब दिखिए जो बटन की साइड है उसको हमें दो-दो इंच के साब से इसको मार करना है उपर की साइड से तो जब मैं यह पूर इंच उपर इसको लेना है और इसके से हम मार कर लेंगी तो दिखी इतना हम यह लेंगे यहां पर मार कर लेंगी और चोड़ाई चोड़ाई आप कम ज़्यादा रख सकते हो आप अपने हिसाब से और मैं इसको कट कर लेती हूं दिखी यहां तक और वेसे भी इसके देखे लाइनिंग बने हुए हैं तो बहुत ही आसान हो जाता है मार करना कट करना तो यहां मैंने इसको कट कर लिया है तो यहां मैंने कट कर लिया है अब देखे नीचे की साइड में यहां पे फोल्डे साइड है तो मैं इसको भी कट कर लेती हूं कट होने के बाद कि हमें क्या करना है कि इसको हमें 3 इंच पर मार करना है तो दिखें यहां पर मैं 3 पर निशान लगा लेती हूं और इस साइड में भी हमें 3 सेंटीमिटर पर निशान लगा लेना है और अब मैं इसको कट कर लेती हूं और इस तरह से ही हमें दूसरी साइड में भी मार करना है तिन तिन इंच पे हम यह निशा लगाएंगे तो मैं अब इसको कट कर लेती हूं और इस साइड को भी कट कर लेती हैं कट होने के बाद हमें क्या करना है कि इसको दिखी हमें इस तरह से सीधा करना है और एक हम पोकेट तयार करेंगे तो पोकेट के लिए जो भी कपड़ा बचावा है उससे हम पोकेट करेंगे तो क्या होता कि शेट में देखे पोकेट लगा हुता है वो भी आप लगा सकते हो लेकिन मुझे थोड़ी बड़ी चाहिए तो में उसे साफ से मेंने यह पे कट कर लिये है और तिन साइड में हमें निशान लगा लेने हैं निशान लगाने के बाद दोनों साइड में हम यह निशान लगा लिए हैं और इस तरह से हम पिच्ची की साइड में प्लेट डालेंगे तो देखे कुछ इस तरह से यह डालने के बाद जो हमने यह तयार किया है उसके बटन की साइड में हम यह ल तो साड़े चार साड़े-चार जगे छोड़की फिर हमें इस पोकेट को स्टेट कर लेना है यहां पे देखिए तो करने के बाद मैंने बाजू लिया है और देखिए मैं इसको कट लेती हूँ जो भी इसके नीचे का पाठ है वह हम कट करेंगे और फिर इसके दो हम पट्यां कट करेंगे तो यहां देखिए मैं जो भी सिलाई है वो उसको निकाल लेती हूं और अब यह देखिए जो सीधी साइड है वो हम निकालेंगे तो यहां देखिए एक हमारी स्ट्रिप तयार है और दूसरी एक स्ट्रिप हम और कट कर लेंगे तो बराबर हम इसकी कट करेंगे और जो हमने cut किया है कपड़े उसमें देखिए आपको इस तरह से लगा देना है, दोनों साइड में fold करके और इस तरह से set करके इस पर सिलाए लगा लेनी है, तो चलिए मैंने यहाँ पर सिलाए लगा लिए है और दो मैंने यहाँ पर त्यार कर लिए है, अब देखिए हमें इस तरह से यहां पर दोनों साइड में यह लगा देना है लगाने के बाद हम यहां पर सील लेंगे सीलने के बाद हमने देखी आटा बेग और लाइनिंग तयार कर ली है सील की और मैं अब देखी इस तरह से इसको लगा लेती हूं और दोनों साइड में हमें इसको सील लेना ह सीलने के बाद हमें देखी इस तरह से इसको उठा के और दोनों बराबर अच्छे से सेट करेंगे और फिर हमें अब दोनों साइड में यहां से हम सिलाई लगाएंगे दोनों साइड में तो चलिए मैंने यहां पर लगा ली है अब हम लगाने के बाद देखी जो हमने कट किया है कोनर इसको देखिए हमें इस तरह से करके और अच्छे से सेट करना है जो भी लाइनिंग है कपड़ा वो सेट करके और यहां पर हम सील लेंगे तो चलिए चारों को होते हैं किसी के काम नहीं आते हैं फर जाते हैं तो देने लाइक भी नहीं रहता है तो हम इस तरह से इनका यूज कर सकते हैं यहां मैंने देखिए लाइनिंग के लिए लिया है तक्ये की खोली तो यहां देखिए मैं अब इसको सीली हूँ और आप मैं अंदर की तरफ इसको करने के बाद यह हमारा बहुती प्यारा सा देखे एक बेक बन के तयार है देखे आप देख सकते हो और आप मैं देखे उपर की साइड में इसको फिनिशिंग के लिए सिलाई कर लूँगी याम देखे मैंने सील की इसको तयार कर लिया है और अब आप देख सकते हो यह हमारा ब्यूटिफूल सा एक बेग बन के तयार है देखे कितना प्यारा यह लग रहा है और बहुत ही मुझे तो पसंद आया है और बनाना भी बहुत इ कैसे लगा तो फ्रेंज इस तरह की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले मैं इससे भी बढ़िया बढ़िया आपके शाथ आइडिया शेयर करने वाली हूं तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में बाबाइ प्रेंग प्रें।